गुड मॉर्निंग टू एवरीवन। आज स्टार्ट कर रहे हैं एक्सरसाइज 2.7 का question number first. Question number first कह रहे हैं 0.4 को हमने डिवाइड करना है 2 से। तो देखो हम लोग ऐसे कर सकते हैं, जीरो टू को डिवाइड कर सकते हैं 0.4 से, एक मेथड तो ये, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, पहले जीरो को दिया नहीं गया, जीरो लिख दिया, पॉइंट पे पॉइंट रख देते हैं, ठीक है। अब फोर पे देंगे, फोर पे कितने टाइम जाता है, टू टाइम जाता है, फोर लिख दिया, कट कर दिया आंसर। तो इसका आंसर कितना आ गया, जीरो पॉइंट टू। तो सिंपल सी मेथड है, सिंपल सा डिवाइड करना हमने, टू से डिवाइड करना है जीरो पॉइंट फोर को, पहले टू से जीरो को डिवाइड किया नहीं जीरो ही आएगा, पॉइंट था तो पॉइंट यहाँ लगता है, ठीक है, यहाँ लगा दिया पॉइंट। अब हम लोग किस पे दे सकते हैं, फोर पे दे सकते हैं, ठीक। तो उसके बाद हमने फोर पे दे दिया। एक तरीका ये था। दूसरा तरीका क्या होता है, ये ऐसा है, ये देखो zero point four divided by two है, यहाँ से पहले पॉइंट हटा देता हूँ मैं। अगर पॉइंट हटाऊँ तो कितने से इंटू करना पड़ेगा, टेन से, क्योंकि कितने प्लेस पॉइंट है, एक प्लेस है ना, तो टेन से किया। अगर टेन से ऊपर किया तो टेन से नीचे भी करना पड़ेगा, अगर न्यूमरेटर में किया तो डिनोमिनेटर में भी करना पड़ेगा। तो ये कितना बन जाएगा, फोर्टी बन जाएगा, एक पॉइंट है तो पॉइंट लगा दिया, अपॉन कितना बन गया, ट्वेंटी बन गया। तो ये क्या बन गया, फोर अपॉन ट्वेंटी, ठीक। अब फिर से वही करना पड़ेगा, ट्वेंटी से डिवाइड कर दो किसको, फोर को, फोर पे नहीं जाता तो जीरो, उसके बाद हम लोग पॉइंट लगाएंगे तो एक जीरो बढ़ जाएगा यहाँ पे को, ठीक है। उसके बाद टू टाइम चले जाएगा तो कितना आ जाएगा, ट्वेंटी, टू टाइम जाएगा तो कितना आएगा, फोर्टी। ये हमारा आंसर है। तो दोनों तरीके से आंसर सेम आने हैं। तो हमने क्या करना है, जितने पॉइंट है वो पॉइंट हटाने के लिए दोनों जगह करना पड़ेगा, ठीक है। कोशिश करना न्यूमरेटर डिनोमिनेटर दोनों में देखना, दोनों में अगर जितना मैक्सिमम पॉइंट होंगे उतने से ही मल्टीप्लाई कर देना। अगर मान लो यहाँ पे कोई ऐसा होता जीरो पॉइंट फोर ही होता, यहाँ पे को होता ये, अब इसको करना होता तो नीचे देखो कितने पॉइंट है, वन टू, टू के बाद है तो हंड्रेड से करना चाहिए हमने, ठीक है। हंड्रेड से यहाँ करेंगे तो हंड्रेड से यहाँ भी करेंगे, यहाँ हंड्रेड से करते तो ये क्या बन जाता हमारा आगे, दो जीरो दो जीरो हो जाते और वन से फोर करते फोर, ठीक है। ऐसे दो जीरो तो यहाँ आपको टू जीरो, वन से करते टू वन टू, ठीक है। कितने प्लेस की बात है, एक प्लेस के बाद तो यहाँ लग जाता है एक प्लेस के बाद, यहाँ कितने प्लेस के बाद है, दो प्लेस के बाद, तो ये तो ये बन जाता forty upon two one two. अब टू वन टू से हंड्रेड फोर्टी को डिवाइड करते तो हमारा आंसर आ जाता। तो ये वाले ऐसे क्वेश्चन जहाँ पे आएंगे जहाँ आपको दोनों साइड पॉइंट आएंगे वहाँ पे को हम लोग इसी तरीके का यूज़ करेंगे, ठीक है। और जहाँ पे को हमारे पास सिंपल आ रहे हैं, जहाँ पे को एक ही में जैसे न्यूमरेटर में ही पॉइंट है, अगर न्यूमरेटर में पॉइंट है तो हम लोग इसका यूज़ करेंगे, ठीक है। इसके बाद इसका एक और पार्ट देख लेते हैं, बाकी पार्ट आप करेंगे खुद।
पहले वाले क्वेश्चन को तो सिंपल मेथड से यूज़ करूँ, three point nine six divided by four. तो मेरे को फोर से डिवाइड करना है किसको, थ्री पॉइंट नाइन सिक्स को। थ्री पे हमने डिवाइड करने की कोशिश करी फोर से, तो फोर से छोटा होता है थ्री, तो नहीं जाएगा, तो कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। ठीक है, उसका पॉइंट है तो यहाँ पे को पॉइंट लग जाएगा। अब ये कितना बन गया, थर्टी नाइन बन गया। थर्टी नाइन से छोटा क्या होता है, four nine are thirty six, four nine are thirty six. Minus किया तो कितना आ जाएगा आपको, थ्री आ जाएगा, और यहाँ से फिर सिक्स उतर जाएगा, नाइन फोर ज़ार थर्टी सिक्स। ठीक है, तो ये हमारा यहाँ पे को आंसर आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा जीरो पॉइंट नाइन नाइन। ठीक है, यहाँ तक आपको समझ में आया होगा कि कैसे हमने इसको डिवाइड करना है। बाकी सारे क्वेश्चन सेम है, जैसे कि पहला वाला क्वेश्चन है, मतलब लास्ट क्वेश्चन है इसका, एट्थ वाला, जीरो पॉइंट एट जीरो को डिवाइड करना है कितने से, फाइव से डिवाइड करना है, तो five divided by zero point eight zero. ठीक है, तो जीरो से जीरो को देंगे, फाइव से जीरो को देंगे नहीं जाता, जीरो लिखेंगे, फिर पॉइंट है तो पॉइंट लिख देंगे। अब कितना है, एट है, एट में कितनी टाइम जाता है, वन टाइम, माइनस किया कितना आएगा, थ्री, यहाँ से उतर जाएगा जीरो, फाइव सिक्स आर थर्टी। ठीक है, तो आंसर कितना आ गया, जीरो पॉइंट वन सिक्स हमारा आंसर आ गया। ठीक है, तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा कि सिंपल इससे हमने इसको डिवाइड करना है। अब देखते हैं अगर किसी को टेन से डिवाइड करना है तो क्या करना है। इसके बाकी सारे पार्ट आप खुद बनाएंगे, अगर प्रॉब्लम आएगी तो कमेंट सेक्शन पे मेंशन कर लेंगे, उसके पार्ट में आपको बना करके दे दूंगा और मैं एक्सप्लेन कर लूँगा वीडियो को। ठीक है, सेकंड है यहाँ पे को फाइंड, सेकंड हमने इसमें फाइंड करना है। पहला क्वेश्चन है फोर पॉइंट एट को डिवाइड करना है, फोर पॉइंट एट को डिवाइड करना है टेन से। ठीक है, पहले तो हम लोग लॉन्ग मेथड से देख लेते हैं कि कैसे करके डिवाइड करते हैं। टेन से डिवाइड किया फोर पॉइंट एट को, ऐसे भी कर सकते हैं हम लोग। फोर पे नहीं गया, जीरो आ गया, फिर पॉइंट आ गया। ठीक है, उसके बाद हमने फोर्टी एट पे देंगे कितनी टाइम जाएगा, फोर टाइम जाएगा, कितना आएगा, फोर्टी आएगा। उसके बाद एट उतर जाएगा, पॉइंट लगा हुआ है तो हम लोग infinite infinite time zero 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 बढ़ा सकते हैं। ठीक है, पॉइंट लग चुका है एक बार तो इसको हम लोग जीरो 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 बढ़ा सकते हैं। क्यों ऐसा क्यों बोल रहा हूँ मैं, देखो फोर पॉइंट एट है, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, four point eight zero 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 zero, कितनी भी जीरो लगा सकता हूँ क्योंकि जीरो की कोई वैल्यू नहीं होती है। अगर मैं इसकी जगह यहाँ पे को ये लिख दूँ zero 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 zero, कितने भी ज़ीरो लगा दो, क्या फ़र्क पड़ना है उससे? बात तो वही है, फोर पॉइंट एट को ही मैं डिवाइड कर रहा हूँ, ठीक है। तो अब देखो जैसे एट आया तो मैं यहाँ से एक और जीरो, यहाँ को हमारा कितना आया था, four time zero point four आया था, उसका यहाँ कितना आया था, एट आ गया, एट आ गया इसको माइनस करने के बाद। अब मैंने कहा पॉइंट लगाया तो कितने भी जीरो बढ़ा सकते हैं, अब तो आपको दिख ही रहे हैं यहाँ बहुत सारे जीरो हैं। अगर ये ना भी हों तो हम समझ सकते हैं क्या, हम जीरो बढ़ा सकते हैं। अगर ये नहीं भी है हमारे पास तो भी हम लोग समझ सकते हैं कि हम लोग जीरो बढ़ा सकते हैं, ठीक है। अब मैंने कहा पॉइंट लग गया तो आप कितनी भी जीरो बढ़ा सकते हैं नीचे को ना। अब आगे आपके समझ में आ गया होगा कि हम इसको ये भी लिख सकते हैं, इसलिए हम लोग यहाँ पे क्या कर सकते हैं, जीरो बढ़ा सकते हैं। जीरो लिख दिया, एट टाइम चले जाएगा, कितना आएगा, एट ही कट जाएगा। तो कितना आ गया इसका answer, zero point four eight. एक मेथड तो ये हो गई कि डिवाइड करते जाओ, डिवाइड नहीं करना है क्योंकि हम ये बहुत पुरानी मेथड है कि इसको कन्फ्यूजन हो तो वो इसका यूज़ करें। जो जिसको कन्फ्यूजन नहीं होता ना तो वो डायरेक्ट आंसर लिखे। कैसे करते हैं direct answer, four point eight divided by ten, ten है इसका मतलब पॉइंट एक प्लेस आगे शिफ्ट होने वाला है। हंड्रेड होता दो प्लेस आगे शिफ्ट होता, थाउजेंड होता तीन प्लेस आगे शिफ्ट होता, लेकिन है कहाँ, राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड को जाएगा, ठीक है। यहाँ से कहाँ जाएगा, आगे जाएगा। एक प्लेस शिफ्ट होगा मतलब एक डिजिट के बाद आएगा, तो ये कितना आएगा, जीरो पॉइंट फोर एट। क्या बन गया, zero point four eight. Answer क्या आया था, जीरो पॉइंट फोर एट। यही क्वेश्चन अगर जैसे हमारे पास दूसरा क्वेश्चन है, जीरो देखो five two point five divided by ten है, करना है, कितना प्लेस आगे खिसकना है, टेन है यहाँ, इसके पीछे कितना है, टेन, कितने प्लेस, एक प्लेस, क्योंकि जीरो एक होता है। शॉर्टकट से याद कर लो, फाइव पॉइंट टू फाइव। जिसको याद नहीं करना वो लॉन्ग डिवीजन याद कर सकता है, टेन से डिवाइड करो इसको, इतना ही आंसर आना है, ठीक है। इसका जैसे हमारा लास्ट क्वेश्चन बता रहा हूँ, इसका इसका सेकेंड पार्ट था, लास्ट पार्ट मैं तो डायरेक्ट बना सॉल्व करने के लिए कहूँगा आप लोगों को कि इसको डायरेक्ट सॉल्व कीजिए, क्योंकि ये क्वेश्चंस आपको बार बार आप आज दिखते रहेंगे। टेन से डिवाइड करना है, कितने प्लेस शिफ्ट होना है, एक प्लेस, कहाँ है पॉइंट, यहाँ, कहाँ शिफ्ट हो जाएगा, आगे, एक प्लेस शिफ्ट होना है, कितना हो जाएगा, zero point three nine seven, point एक प्लेस आगे आ गया तो थ्री के आगे लग जाएगा, थ्री के आगे लग जाएगा तो three point nine seven answer आ गया, ठीक है। सेकंड हो गया। थर्ड क्वेश्चन भी सेम है, थर्ड में ऐसा कुछ खास नहीं है, उसमें कितना हंड्रेड से कर रखा है, उसके नीचे वाले पार्ट में थाउजेंड से कर रखा है। बस हमें ये सिखा रखा है इसमें कि कैसे हम लोग थाउजेंड और हंड्रेड से करते हैं। जैसे थर्ड वाला पार्ट है हमारा इसका two point seven divided by hundred, ये हमारे पास। अब देखो हंड्रेड है तो कितने प्लेस आगे जाना है हमने, दो प्लेस आना है। एक प्लेस तो मैं यहाँ पहुँच जाता, इसके आगे पहुंचूंगा तो एक ही प्लेस होगा, लेकिन मैं क्या बोल रहा हूँ, दो प्लेस, एक और प्लेस जाना था, लेकिन यहाँ पर कुछ है ही नहीं, नहीं है। तो अगर मैं इसको लिख दूँ जीरो टू पॉइंट सेवन, कोई दिक्कत है आप लोगों को?
इसी वाले को लिखा है मैंने। किसको? 2.7 को zero two seven, zero two point seven लिख सकता हूँ। ठीक है, लिख सकते हैं क्योंकि किसी भी नंबर के आगे ज़ीरो की कोई वैल्यू नहीं होती है। सेम जैसे हमारे पास टेन है, टेन को मैं कहता हूँ ज़ीरो वन टेन लिख सकता हूँ। सेवन है, इसको हम लोग ज़ीरो सेवन लिख सकते हैं। ठीक है, सेवन है, इसको हम लोग ज़ीरो सेवन लिख सकते हैं, तो ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। तो सेम हम लोग मान लेते हैं इसके आगे क्या है, ज़ीरो लगा हुआ है। किसके आगे? इसके आगे ज़ीरो लगा हुआ है पहले से। कितने प्लेस आना है इसने? यहाँ हंड्रेड है तो दो प्लेस आना है। अब इसको दो प्लेस जाना है आगे तो एक, तो यहाँ क्या लगा था? पॉइंट ज़ीरो टू सेवन। कितने प्लेस चले गया ये? पॉइंट एक, दो प्लेस आगे चला, क्यों? हंड्रेड था। तो आंसर क्या हो गया? Zero point zero two seven. एक स्टैंडर्ड होता है कि उसके आगे ज़ीरो लगा करके लिखो आप। आप इसको direct to point zero two seven लिख सकते हो, लेकिन एक स्टैंडर्ड लिखना चाहो तो ये अच्छा लगता है। ठीक है, तो zero point zero two seven लिखो उसको। ठीक है, इसके बाद इसका लास्ट पार्ट बता रहा हूँ, बाकी पार्ट आपको समझ में आ गए होंगे। जैसे इसका थर्ड पार्ट भी देख लो एक बार, चलो इसका अगर थर्ड पार्ट देखें, जीरो पॉइंट सेवन एट को डिवाइड करना है कितने से? हंड्रेड से। हंड्रेड का मतलब क्या समझे? दो प्लेस, दो प्लेस आगे जाना है। अगर इसको दो प्लेस आगे जाना है तो मैं इसके आगे क्या zero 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 point seven eight लिख सकता हूँ इसको, कोई दिक्कत तो नहीं है। कितने प्लेस जाना है? दो प्लेस जाना है, दो प्लेस जाएंगे, एक दो, तो कहाँ आ जाना है इसने? Zero point zero zero seven eight बन जाना है इसको। क्या बन जाना है इसको? Zero point zero zero seven eight बन जाना है। ठीक है, अब ये ऐसा कैसे आया? इसको हम अगर हम लोग लॉन्ग से डिवाइड करें तो क्या यही आना है इसको? देखें एक बार, हंड्रेड से डिवाइड किया मैंने, zero point zero zero point seven eight को मैंने इसमें डिवाइड किया। ठीक है, तो देखो पहले इसमें हमने जीरो को दिया, नहीं गया जीरो, पॉइंट था पॉइंट, फिर किस पे दिया? सेवन पे दिया, नहीं गया जीरो, फिर किस पे दिया? एट पे दिया, नहीं गया, क्या आ गया? जीरो। ठीक है, लेकिन आप लोग कह रहे होंगे सर ऐसा तो नहीं होता, मैं अभी समझाऊंगा आपको ये चीज़ें भी। इसके बाद देखो अब फिर भी इस पे क्या कहते हैं, अभी कितना बन गया? सेवेंटी एट बन गया, लेकिन यहाँ आपको पॉइंट है तो हम इसके पीछे जीरो लिख सकते हैं, क्योंकि मैंने बोला था आपको zero point seven eight zero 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 कितने भी जीरो इसके पीछे हम लोग लगा सकते हैं। तो इसका मतलब इसके पीछे एक और जीरो होगा, तो ये कितना बन गया आपका? सेवन एटी बन चुका है। इसके पीछे जीरो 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 होंगे। ठीक है, तो ये कितना बन गया आपका? सेवन एटी बन गया। सेवन एटी पे कितना जाएगा? सेवन टाइम जाएगा,
कमोल लगाए सक्छ र पेशाब
सेवन हंड्रेड हो जाएगा। ठीक है, माइनस किया तो एटी हो गया, फिर से पॉइंट है यहाँ, एक और जीरो लगा सकते हैं हम लोग, यहाँ से एक और जीरो आ सकता है इसमें।
नखरवा छे
ठीक है, तो एट टाइम चले गया, कितना हो गया? एट हंड्रेड हो गया। कट करेंगे तो कितना आ गया? Zero point zero zero seven eight, zero point zero zero seven eight. तो आपको शॉर्टकट्स का यूज़ करके हुए जाना है आगे को। शॉर्टकट देखो इसको कैसे करते हैं, दो दो हैं तो दो प्लेस आगे शिफ्ट हो जाएगा। ठीक है, अगर जिसको समझ में नहीं आता ये आली में आता ये करते रहेंगे, लेकिन बाद में हायर क्लासेस में जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे आप लोग तो आपको ये बहुत कम टाइम रहता है, वहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि शॉर्ट ट्रिक्स क्या होती है। तो अगर दो जीरो है तो दो प्लेस आगे शिफ्ट कर दो। ठीक है, तो ये हमने देख लिया यहाँ पे को।
मैं आपको जो बता रहा था अभी कि ए, कैसे करना है इसको। जैसे हमारे पास ट्वेल्व को हमने डिवाइड करना है किससे? फोर देखते हैं वन वन ज़ीरो एट लिख देता हूँ, चलो वन ज़ीरो एट से करना है। तो देखो मैंने क्या करा था, जैसे मैंने पहले वन को देखा था, मैंने क्या लिखा हूँ आपको सीधे ज़ीरो लिखा तो आप यहाँ ज़ीरो लिख सकते हैं। फिर मैंने टेन को ज़ीरो को देखा, टेन को देखा नहीं जा रहा, फिर भी मैंने ज़ीरो लिख सकता हूँ। फिर मैं ट्वेल्व से एट को देखा कितनी टाइम जाएगा, नाइन टाइम जाएगा, वन हंड्रेड एट हो गया, कट हो गया ये। तो क्या लिखा मैंने, ज़ीरो ज़ीरो नाइन। अब इसको क्या लिख सकता हूँ मैं, नाइन लिख सकता हूँ ना। तो हम लोग के ज़ीरो ज़ीरो नहीं लिखते हैं, हम लोग देखते हैं सीधे सीधे, नहीं गया कोई बात नहीं, आगे बढ़ो, ठीक है। आगे ना बढ़ के क्या होता है, ज़ीरो बढ़ता है यहाँ पे को। फिर आगे बढ़ो कहते हैं, आगे ना बढ़ के क्या होता है, ज़ीरो बढ़ता है। फिर वन हंड्रेड एट दिखेगा, वन हंड्रेड को कितने नाइन टाइम दिखेगा, तो वही ज़ीरो ज़ीरो नाइन बनेगा। तो ज़ीरो ज़ीरो नाइन कुछ होता नहीं है, इसलिए हम लोग नाइन लिखते हैं। लेकिन जैसे हम लोग पॉइंट वाले पे पहुँचते हैं, जैसे इस वाले पे पहुँच गए थे हम लोग, कौन सा क्वेश्चन था ये, सेवन एट वाला, zero point seven eight divided by hundred था। तो मैंने क्या किया, हंड्रेड से डिवाइड करना शुरू किया ज़ीरो पॉइंट सेवन एट को। तो देखो क्या हुआ, मैंने कहा ज़ीरो पे नहीं गया तो क्या लिखो, ज़ीरो लिखो। फिर मैंने कहा सेवन पे नहीं गया तो क्या लिखो, ये पॉइंट आया पहले पॉइंट लगाया। फिर सेवन पे नहीं गया तो क्या लिखो, ज़ीरो लिखो। फिर सेवेंटी एट पे नहीं गया तो क्या लिखो, ज़ीरो लिखो। किया सेम यहाँ भी किया हमने, देखो ट्वेल्व से वन पे नहीं गया ज़ीरो लिखो, ट्वेल्व से ज़ीरो पे नहीं गया ज़ीरो लिखो, ट्वेल्व से वन हंड्रेड एट पे चले गया नाइन टाइम चले गया, खत्म बात। तो इसके पीछे क्या होता है, ज़ीरो होता है, तो ये कितने बार चले जाएगा, सेवन टाइम चले जाएगा, सेवन हंड्रेड। अब समझ में आ गया होगा आप लोगों के, ठीक है। वही कॉन्सेप्ट यहाँ भी यूज होता है, कुछ ऐसा अलग नहीं है कि इस पे नहीं किया तो जीरो लिखो, यहाँ भी लिख सकते हो आप, यहाँ जीरो जीरो नाइन आएगा, ठीक है। और बाद में जीरो जीरो नाइन क्या बन जाता है, नाइन बन जाता है। तो हम लोग डायरेक्ट क्या लिखते हैं, ट्वेल्व से वन हंड्रेड एट पे कितनी टाइम चले गया, नाइन टाइम चले गया, लिख देते हैं, ठीक है। तो कन्फ्यूजन नहीं करना है। इसके बाद इसका थर्ड पार्ट का, इसके बाद फोर्थ क्वेश्चन है इसमें। फोर्थ क्वेश्चन अगर आप देखेंगे तो ये है seven point nine divided by one thousand. One thousand में कितने ज़ीरो, थ्री ज़ीरो। पॉइंट को कितने प्लेस आगे खिसकना है, थ्री प्लेस खिसकना है। तो मेरे को पता है सेवन पॉइंट नाइन लिखूं या इसको zero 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 कितने भी जीरो लगा करके आगे को बढ़ाऊं, कोई फर्क नहीं पड़ना है मेरा, ठीक है। ये हो सकता है, अगर ये हो सकता है तो कितने प्लेस बढ़ाना है, वन टू थ्री प्लेस बढ़ाना है, वन टू थ्री, तो कहाँ लग जाना है इसको, zero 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 point zero zero seven nine, ये लिख सकता हूँ मैं इसको। अब जीरो जीरो हटाने तो हटा दो, दो जीरो, क्या दिक्कत है, ठीक है। तो क्या बना zero point zero zero seven nine, तो क्या बन गया zero point zero zero seven nine बन गया, ठीक है। तो सेम इसका पहला पार्ट हो गया। अब जैसे इसका हमने एक, एक और पार्ट देख लेते हैं, बाकी पार्ट आप खुद करेंगे। तो जैसे मेरे को इसका देखना है ये वाला पार्ट, बस याद रहना कि कितने प्लेस आगे बढ़ा रहा हूँ मैं, zero point five divided by थाउज़ेंड। अब थाउज़ेंड से बनाना है, कितने प्लेस बनाना है? तीन प्लेस बनाना है। इसको मैं और क्या लिख सकता हूँ? आप सबको पता है कि 0.5 को मैं इसके पीछे भी यहाँ भी ज़ीरो लगा सकता हूँ, इसके यहाँ भी कितने भी ज़ीरो लगा सकता हूँ, क्योंकि पॉइंट के बाद ज़ीरो की कोई वैल्यू नहीं होती है, किसी नंबर से पहले ज़ीरो की कोई वैल्यू नहीं होती है। तो हम इसको ऐसा भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अब कितने प्लेस आगे बढ़ाना है? तीन प्लेस, तीन प्लेस आगे बढ़ाना है, वन टू थ्री प्लेस। तो ये क्या बन बन जाने वाला है? Zero zero point zero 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 point five zero zero zero. ऐसा भी लिख सकता हूँ मैं, कोई दिक्कत नहीं मेरे को, ऐसा भी लिखूंगा मैं, कोई गलत नहीं है। ठीक है, लेकिन अब स्टैंडर्ड दिखाना होता है कि पॉइंट से पहले एक ही नंबर हो तो ज़्यादा अच्छा लगता है, इसको इरेज कर देंगे। अब पॉइंट के बाद अब पॉइंट के बाद जीरो की कोई वैल्यू, जहाँ जहाँ तक का नंबर वहाँ तक तो वैल्यू होती है, उसके बाद कोई ना वैल्यू नहीं होती जीरो की, इसको भी हटा देंगे। ठीक है, तो ये क्या बन जाने वाला है? Zero point zero zero five. ठीक है, थ्री टाइम ज़ीरो फिर फाइव। तो ये हमारा हो गया क्वेश्चन नंबर फोर भी। अब क्वेश्चन नंबर अगर फाइव देखते हो तो क्वेश्चन नंबर फाइव थोड़ा सा हटके है, उसको भी हम लोग कर ही लेते हैं, सॉल्व जब करते आ रहे हैं तो यहाँ तक का फोर। क्वेश्चन नंबर फाइव देखो, क्वेश्चन नंबर फाइव अगर फर्स्ट का जैसा होता, देखो इसमें seven divided by three point five बोला है। अब हमारे पास पॉइंट कहाँ आ गया? डिनोमिनेटर पे आ गया, लेकिन पहले वाले में कहाँ था? पहले वाले में कहाँ था? न्यूमिनेटर पे था। न्यूमिनेटर पे था तो ठीक है। अब मैं इसको कैसे लिखूंगा? Three point five divided by seven. अब ये हमें प्रॉब्लम करना शुरू कर देते हैं, ठीक है, क्योंकि हमें यहाँ को सेवन चाहिए। अब कितने टाइम होता है मेरे को तो पता है कि अगर टू टाइम कर दूंगा, three point five into two होता है हमारा सेवन, सेवन पॉइंट जीरो होता है, सेवन होता है, मैंने सेवन कर दिया, खत्म आंसर, इसका टू आ गया आंसर। ठीक है, अब लेकिन आप लोगों के लिए कंफ्यूजन हो जाएगा कि हम थ्री पॉइंट फाइव की टेबल कैसे याद करें, three point five into two equal to seven होता है, होता तो है, आपको भी समझ में आ गया कि हाँ यार होता तो है, three point five into two equal to seven होता है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि ऐसे हमें हर बार टेबल याद नहीं हो सकती हैं या नहीं हो सकती हैं, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसको इस फॉर्म में लिखेंगे seven upon three point five. ठीक है, मैंने क्या बोला था, इसके बीच में कितना है, एक पॉइंट है, तो कितने से इंटू करेंगे, टेन से। टेन से अगर यहाँ करेंगे तो यहाँ भी कितने से करेंगे, टेन से करेंगे, तो ये क्या बन जाएगा सेवेंटी, ये थ्री फाइव जीरो। देखो कल वाला कॉन्सेप्ट, जीरो का जीरो आ गया, वन से करा फाइव, वन से करा थ्री, एक पॉइंट है, एक पॉइंट लग जाएगा, करा था ना हमने कल सीखा था। ठीक है, तो ये क्या बन गया सेवेंटी अपॉन थर्टी फाइव। अब तो इजी हो गया, थर्टी फाइव से क्या डिवाइड कर लो किसको, सेवेंटी को कितने टाइम, टू टाइम, कितना आ गया सेवेंटी, कितना है आंसर, टू ही आया आंसर। ठीक है, डायरेक्ट डिवाइड करते तब भी टू आता, लेकिन इसमें क्या डायरेक्ट डिवाइड करने में हमें पता नहीं होती है टेबल, या तो याद हो आप लोगों को टेबल तो आप कर सकते हैं। ठीक है, वही वाली बात हो गई, जैसे हमने एट से अगर हमने डिवाइड करना है किसको, वन टू फोर को, अब मुझको एट की टेबल ही नहीं पता तो मैं इसको क्या डिवाइड करूंगा, अब मेरे को पता ही नहीं है एट टू जा सिक्सटीन होता है, मुझे को पता ही नहीं है। मैं कितना लिखूँ यहाँ पे, मैं सोचते रह जाऊँगा क्या लिखूँ। सेम वही हाल हो गई, अगर मेरे को थ्री पॉइंट फाइव का नहीं पता टेबल तो मैं क्या लिखूँ आपको सोचते रह जाओगे आप। ठीक है तो उसको हटाने के लिए क्या करते हैं हम लोग पॉइंट को हटा देते हैं पहले। ठीक तो ये आपके समझ में आ गया होगा, इसका आंसर कितना आ रहा है आपका? इसको पूरा सॉल्व करते हुए दिखा देना। Seven divided by three point five into ten, वो आपको देख रहा होगा वीडियो को, फिर पीछे जाके देख सकते हैं, पूरा सॉल्व करके आप इसको दिखाएँगे। ठीक है तो अब इसका जैसे इसका अगला पार्ट देखो, thirty six divided by zero point two, thirty six divided by zero point two, कितने जी, कितने पॉइंट है? एक पॉइंट है। अगर ऊपर भी पॉइंट होता तब भी हम लोग वहीं का पॉइंट अलग काउंट करते हैं। ठीक है, कितने पॉइंट है? एक पॉइंट है, टेन से कर देंगे तो क्या बनेगा, three sixty upon two zero, एक पॉइंट लग जाना है इसमें, लगा देंगे। ठीक है, अगर आप देखो तो जीरो का जीरो, वन से गिरा टू को, वन से गिरा जीरो को जीरो। ठीक है, ये क्या बन गया, थ्री सिक्सटी डिवाइडेड बाय देखो जीरो पॉइंट जीरो टू बन गया, जीरो टू को मैं जीरो भी हटा सकता हूँ, क्या बन गया टू, पॉइंट के बाद जीरो की कोई वैल्यू नहीं होती है तो मैं सिंपल इतना लिखूंगा। इसको हम लोग इससे डिवाइड कर सकते हैं कितने टाइम, टू एट जीरो कर सकते हैं ना, टू एटी, क्योंकि two into one eighty is equal to three sixty होता है, आप सबको पता होगा, नहीं होगा तो आप दे सकते हैं यहाँ से टू से डिवाइड कर दो थ्री सिक्सटी को, यही आंसर आना है। ठीक है, इतना आप लोग कर सकते हैं। अब देखो, अब जब दोनों साइड पॉइंट हो, अभी तक तो क्या था डिनोमिनेटर में ही पॉइंट आ रहा था, अगर दोनों साइड पॉइंट आए तो फिर क्या करना है, अगर दोनों साइड पॉइंट आए हमारे तो हमने करना है, बताता हूँ आपको। अगर दोनों साइड पॉइंट आए हमारे, जैसे ये हमारे पास क्वेश्चन है zero point five divided by zero point two five. अब देखो डिनोमिनेटर में भी जीरो पॉइंट है, न्यूमिनेटर में भी पॉइंट है, zero point five divided by zero point two five. तो क्या करेंगे, इसको मैं सबसे पहले तो ये इस वाली फॉर्म में लिख लेता हूँ। इसमें लिखने से क्या फ़ायदा, इसको जल्दी से इसमें कन्वर्ट करो, इससे आपको पता चलेगा कि मुझे पॉइंट हटाने हैं। हटाने हैं तो सबसे पहले देखूंगा कि किसमें कितने ज़्यादा पॉइंट है। इसमें दो के बाद पॉइंट है, इसको मतलब हंड्रेड से डिवाइड करना है, इसको टेन से करना है, ऐसा नहीं कर सकते हम लोग। हम लोग नंबर की फॉर्म को बदल नहीं सकते हैं। ठीक है, हम जितना न्यूमरेटर से करेंगे उतना डिनोमिनेटर से करेंगे, चेंज क्यों नहीं कर सकता। अगर मैं इसको टेन से कर दूँ, इसको हंड्रेड से कर दूँ, तो मैंने क्या अपॉन में टेन एडिशनल ऐड कर दिया है, मैंने टेन इसको ज़्यादा उसके साथ मल्टीप्लाई कर दिया है, जो कि मैं कर नहीं सकता हूँ। मैं क्या कर सकता हूँ, इसको मैंने हंड्रेड से डिवाइड किया, ऊपर वाले को भी मैं हंड्रेड से डिवाइड कर सकता हूँ। हंड्रेड से हंड्रेड कर दिया, मैंने क्वेश्चन में कोई चेंजेस नहीं करे। समझ में आया आपके? मैंने क्वेश्चन में कोई चेंजेस नहीं करे क्योंकि हंड्रेड से हंड्रेड कर जाएगा तो वन आएगा, और इसको वन मल्टीप्लाई करूँगा सेम रहने वाला है, मैं तो कोई चेंजेस कर ही नहीं रहा हूँ ना। ठीक है, आप कोई अपने आप से कोई चीज़ ऐड नहीं कर सकते हो। मैं ऐसा ऐसा कहता है कि आप क्वेश्चन को चेंज नहीं कर सकते हो, हाँ उसको अलग फॉर्म में सॉल्व कर सकते हो ईजी करके। तो मैंने इसको हंड्रेड से इंटू किया, इसको हंड्रेड से किया, हंड्रेड से करते ही इसके क्या है zero point five one two one two upon Zero point two five, zero, क्या कर रहा हूँ मैं आज, जीरो से जीरो कर दिया, जीरो जीरो वन से कर दिया फाइव, ठीक है, वन से जीरो कर दो, जीरो कर दो। चलो कितने प्लेस के बाद है, एक प्लेस के बाद है, तो कहाँ लग जाएगा पॉइंट, यहाँ लग जाएगा। Upon zero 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 zero, one से कर दिया फाइव, वन से कर दिया टू, जीरो का जीरो। कितने प्लेस के बाद है, दो के बाद है, दो लगा दिया। तो इसको मैं फिफ्टी लिख सकता हूँ, कोई प्रॉब्लम है? नंबर के आगे जीरो है मैंने हटा दिया, नंबर के पीछे पॉइंट के बाद जीरो है मैंने हटा दिया, फिफ्टी लिख सकता हूँ इसको मैं। सेम इसको कितना लिख सकता हूँ मैं, ट्वेंटी फाइव लिख सकता हूँ इसको, लिख सकता हूँ। तो ट्वेंटी फाइव से फिफ्टी कितनी टाइम जाता है, टू टाइम जाता है। तो आंसर क्या आ गया इसका, टू आ गया। ठीक है, इसको पूरा ही सॉल्व करके भी दिखाएंगे हम लोग। ठीक है, ऐसे ही हमारा जैसे अगला क्वेश्चन, इसका लास्ट क्वेश्चन बता रहा हूँ मैं, प्रैक्टिस के लिए छोड़ रहा हूँ आपके पास क्वेश्चन, इनकी अच्छी से प्रैक्टिस कर लीजिएगा प्लीज़। अगर अच्छे से प्रैक्टिस कर लोगे तो आगे को आपकी मैथ्स सही हो जाएगी, आपको प्रॉब्लम्स नहीं आएगी, क्योंकि अब जहाँ भी आपको दिखेंगे पॉइंट डेसिमल्स में ही नंबर दिखेंगे। आज तक हम लोगों को प्रॉब्लम इसलिए नहीं आती थी क्योंकि हमने बचपन में अच्छे से डिवाइड सीख लिए थे। जैसे सिक्सटीन से मेरे को डिवाइड करना है <laughs> फाइव टू एट को, तो मेरे को पता होता था तो सिक्सटीन थ्री या फोर्टी एट कर दो, फटाफट कर दो सीधे सीधे, तो मेरे को सिक्सटीन की टेबल याद होती थी, फटाफट कर देता। अब इसमें पॉइंट, अब जो भी नंबर दिखेंगे आपको पॉइंट्स में दिखेंगे, और पॉइंट्स में क्वेश्चन दिखने लग गए तो आपको फिर ये सारी चीज़ें, बेसिक चीज़ें, आपकी उसमें एक्सरसाइज बहुत छोटी है लेकिन इसका यूज बहुत ज़्यादा है। ये एक seven point two point seven इसका ख़त्म हो जाएगी, अब आपको कहीं नहीं सिखाया जाएगा कि डेसिमल को कैसे डिवाइड करते हैं। सीखने के लिए हमने क्लास फिफ्थ में सीखा था, ये सिक्स्थ में थोड़ा सा था, सेवन्थ में थोड़ा एडवांस है, लेकिन प्रैक्टिस चाहिए हमें इसके लिए। तो इसका लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, two point seven three divided by one point three, ये करना है। तो मैं क्या कर दूंगा इसको two point seven three divided by one point three, ये किया, इसको मैंने इंटू कर दिया, इसको भी इंटू कर दिया। कितने से करूंगा आपके दिमाग में आ, आ चुका होगा, सेम नंबर से करना है। सेम नंबर से करना है मतलब यहाँ दो का है प्लेस तो हंड्रेड, यहाँ भी सेम हंड्रेड से ही करना पड़ेगा। भले ही ये टेन से करने के लिए कह रहे होगे आपका दिमाग, लेकिन मैं आपको बता चुका हूँ कि हम लोग नंबर को चेंज नहीं कर सकते। हंड्रेड से हंड्रेड किया तो हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल आउट हो गया, वो नंबर का वो जो फ्रैक्शन था हमारे पास वो फ्रैक्शन का सेम फ्रैक्शन रहा है, हमने कोई चेंजेस नहीं करे हैं। ठीक है, मैथ्स के अकॉर्डिंग, लेकिन हमने क्या उसको एक नई फॉर्म में उसको कन्वर्ट कर रहे हैं। तो ये क्या बन जाएगा, two seven three zero zero divided by one three zero zero. Point की बात है, एक के बाद लग जाएगी, पॉइंट के दो के बाद लग जाएगी, तो ये कन्वर्ट हो जाएगा हमारा two seven three divided by one thirty. तो वन थर्टी की आप टेबल पढ़ सकते हैं, वन थर्टी से डिवाइड करना है उन्हें टू सेवन थ्री को। अगर मैं इसको टू टाइम दूँ टू सिक्सटी हो जाएगा, ठीक है। ये थ्री आ जाएगा, ये वन आ जाएगा, मैं पॉइंट लगाऊं ये जीरो आ जाएगा, ठीक है। पॉइंट लगाने के बाद हम लोग जीरो बढ़ा सकते हैं, अब कितने भी जीरो बढ़ा सकते हैं, पॉइंट लगाया जीरो आ जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा, कितने टाइम आ जाएगा, वन टाइम, कितना आया वन थर्टी, तो कितना आ गया हमारा आंसर टू पॉइंट वन हमारा आंसर आ गया। इसका क्वेश्चन नंबर सिक्स मैं समझा देता हूँ, उसको सॉल्व आप खुद करेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स लास्ट है इसका एक्सरसाइज का। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है हमसे, क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है vehicle, vehicle cover the distance of four point two kilometre, four, uh, forty three point two kilometre कितने में, टू पॉइंट फोर लीटर पेट्रोल में करा इसने। फोर पो-, टू पॉइंट फोर लीटर में इसने इतनी डिस्टेंस कवर करी। तो पूछ रहा है कि एक लीटर में कितनी डिस्टेंस कवर करी। कल भी मैंने आपको बताया था कि बहुत का दिया है, बहुत ज़्यादा लीटर दिया, टू पॉइंट फोर का दिया है, निकालना कितने का, एक का निकालना है, बहुत का दिया है, एक का निकालना है, डिवाइड कर दो, ठीक है। एक का दिया है, बहुतों का निकालना है, मल्टीप्लाई कर दो। बहुत का दिया थ्री पॉइंट फोर लीटर बहुत ज़्यादा पेट्रोल होता है, एक लीटर एक का निकालना है, ठीक है। तो क्या कर देंगे, टू पॉइंट फोर से डिवाइड कर देंगे फोर्टी थ्री पॉइंट टू को। लैंग्वेज आप बना सकते हो, car travel four forty three point two kilometre equal to two point four litre petrol, car will be, uh, travel in a one litre petrol equal to, ये डिवाइड कर देंगे। सेम वही कॉन्सेप्ट है, इसको कितने से इंटू करना है, टेन, टेन से करना है, इसको कितने से करना है, थोड़ा सा उल्टा कर दिया मैंने, four three two divided by two point four, ठीक है। वन यहाँ कब आ सकता है, जब इसके नीचे का ये इसके नीचे चले जाएगा तभी जाएगा। इसको बोलते हैं एलिमेंट्री मेथड ना। तो एलिमेंट्री मेथड के अकॉर्डिंग क्या होता है कि हमें वंस में कन्वर्ट करना पड़ता है। वंस में कन्वर्ट करने के लिए टू पॉइंट फोर से हमने इसको डिवाइड कर दिया, तो डिवाइड कर देंगे आपको, तो कितने से इंटू होगा, ये टेन से इंटू होगा, ये भी टेन से इंटू होगा, तो ये बन जाएगा four three two upon twenty four, ठीक है। अब इसको लिखने की जरूरत पड़ेगी कि लास्ट क्वेश्चन है ये, इसका मतलब यही हुआ, ठीक है। तो मैंने इसको इससे ये हटा दिया, इससे ये हटा दिया, फोर थ्री टू। तो इसको हमने इससे डिवाइड करना है, कितने टाइम जाएगा, वन टाइम जाएगा, मुझे पता है ट्वेंटी फोर, थर्टीन आया तो यहाँ आपको नाइन टाइम चले जाएगा, और ये वन टू। अब ये कितनी टाइम जाएगा, अगर देखा जाए तो ये जाएगा हमारा एट टाइम से कर लें, एट फोर जा ट्वेंटी टू क्या thirty two two three eight और टू सिक्सटीन और थ्री नाइनटीन तो ये हमारा कितने लीटर चल जाएगी? एटीन किलोमीटर जाएगी एक लीटर पेट्रोल में। ठीक है? तो एटीन किलोमीटर जाएगी एक लीटर लैंग्वेज आप बना लेंगे। ठीक है? तो यहाँ पे को हमारे एक चैप्टर कंप्लीट हो गया है सेकंड चैप्टर यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। अगर किसी को कुछ प्रॉब्लम है, किसी को कुछ पूछना है तो मेरे को कमेंट सेक्शन में पूछ सकता है और पर्सनली भी पूछ सकता है। Thank you for watching.